आज मेरे लिए बहुत खुशी का दिन था क्योंकि आज मेरे यूट्यूब पर होने वाले थे पूरे आठ मिलियन यानी अस्सी लाख सब्सक्राइबर। तो आप समझ ही सकते हैं कि किसी भी यूट्यूबर के लिए ये कितना प्राउडली मोमेंट होगा। तो जैसी मैं सुबह उठी तो मैंने देखा कि अभी पाँच हज़ार सब्सक्राइबर की कमी है, तो मैंने कहा शाम होते होते तो ये तो पूरे हो जाने हैं, तो उससे पहले ही मैं कुछ यहाँ पर स्पेशल बना लेती हूँ, क्योंकि हम परिवार के साथ जब छोटी-छोटी खुशियों को सेलिब्रेट करते हैं ना तो एक अलग ही खुशी होती है। तो मैंने कहा भाई हर खुशी की शुरुआत होनी चाहिए मीठे के साथ, तो आज मैं भी कुछ स्पेशल सा मीठा बनाती हूँ। तो मैं सुबह उठते ही मैंने जैसे ही नहा करके कंप्लीट हुई तो सबसे पहले मैं इंतज़ार कर रही थी दूध वाले भैया का, क्योंकि आज का जो मीठा है ना उसमें हमें दूध की ज़रूरत थी और घर पे दूध बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। तो जैसे ही दूध आया तो मैंने पूरा का पूरा दूध उबलने के लिए रख दिया, जितनी ज़रूरत होगी उतना मैं ले लूँगी, तो इकट्ठा रख दिया था। और उसके बाद मैंने ली यहाँ पर कुछ ब्रेड। ब्रेड जब भी आप इस रेसिपी के लिए लें ना बिल्कुल ताज़ी लीजिएगा, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है, ये कांच का बाउल है, वैसे कोई ज़रूरत नहीं है, कोई सा भी बर्तन हो कैसा भी हो चलेगा, कोई प्लेट हो, थाली हो, छोटी सी, कुछ भी बर्तन में आप इसको बना सकते हैं। तो सबसे पहले ना यहाँ पे मैं थोड़ी सी नाप तौल कर रही हूँ कि कितनी लेयर्स आ जाएंगी ब्रेड की, तो उस हिसाब से हमें ना ब्रेड की कटिंग करनी है। तो मैंने अंदाज़ा ले लिया था कि बर्तन काफ़ी छोटा है तो दो लेयर आराम से आ जाएंगी और कुछ साइड में काट के ब्रेड रखनी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो ब्रेड के एजिस को हमें अलग कर लेना है, इसके सिर्फ वाइट वाले पोर्शन का इंतज़ार करना है। और यहाँ पर देखिए दूध में उबाल आ चुकी है, तो मैं गैस को धीमा कर देती हूँ। मैं दूध को ना कम से कम चार पाँच मिनट तक उबाल आने के बाद भी बॉयल करती हूँ ताकि ये सिक्योर रहे, फटे ना। और यहाँ पर देखिए जो ब्रेड की किनारी है ना, इसका तो मैं बनाऊंगी आज ब्रेड पोहा, मुझे बहुत पसंद है, तो इसको तो मैं रख देती हूँ। और यहाँ पर दूध बढ़िया से उबल चुका है तो इसको हम साइड में रख देते हैं। अब गैस में रखेंगे हम एक छोटी सी कढ़ाई, कढ़ाई पैन कुछ भी ले लीजिए, और इसमें हम डालेंगे आधा कप के करीब देसी घी। एक चीज़ याद रखिए, घी ज़्यादा मत डालिएगा, उतना ही डालिएगा हिसाब का। तो लगभग यहाँ पर आधा कप के करीब घी लग जाएगा, पूरा लग जाएगा। तो मैंने उसी हिसाब से घी यहाँ पर लिया हुआ है। और घी को क्या करेंगे हम गरम कर लेंगे, और घी जैसे ही गर्म हो जाएगा तो ये जो ब्रेड है ना इसको गर्म घी में हम तलेंगे। याद रखिए घी अगर गर्म नहीं होगा, ठंडा होगा और आप ब्रेड को डाल देंगे तो ब्रेड घी को सोक कर लेगी, और गर्म घी में डालेंगे तो ये घी को एब्जॉर्ब नहीं करती है और बढ़िया सिक जाती है। तो ब्रेड डालते ही लगभग आधा मिनट भी नहीं लगेगा और बढ़िया सी सुनहरी हो जाएगी और एकदम क्रिस्पी हो जाएगी। तो बस इतना ही हमें ब्रेड को, अ, ब्रे-, अ, घी में तलना है। और यहाँ पर अगर आप घी यूज़ नहीं करना चाहते तो तेल का यूज़ भी कर सकते हैं, बट मैं अपनी फैमिली के लिए बना रही हूँ तो मैं तो प्रेफर करूँगी देसी घी का ही। ज़्यादा घी नहीं लगता है, बस आधा कप में हमारी पूरी रेसिपी बन जाएगी। और यहाँ पर मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आज की अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ आज डिसलाइक मत करना, क्योंकि आज ये मेरी खुशी की रेसिपी है, मैं बहुत खुश हूँ उसके लिए ये रेसिपी बना रही हूँ मीठा मीठा सा।
तो ज़रूर मीठा मीठा सा लाइक भी कर देना। और यहाँ पर मेरी तन्वी रानी आ गई है, उसको ना बहुत जल्दी खुशबू आ जाती है और स्कूल से जैसी आती है तो सबसे पहले अपनी मम्मा से मिलने आती है। और आते ही इसने पूछा कि मम्मी क्या बन रहा है आज सेलिब्रेशन में, तो मैंने कहा बेटा एक मीठा बना रही हूँ। तो बोली नहीं मम्मी केक तो आपको बनाना ही बनाना पड़ेगा क्योंकि मुझे केक को डेकोरेट करना है। तो बहुत जिद कर रही थी, तो मैंने कहा क्रीम व्रीम तो कुछ है नहीं, बट सिंपल सा केक बना दूंगी तो उसको ना आप स्प्रिंकल वगैरह डाल करके डेकोरेट कर लेना। तो चलो किसी तरीके से ये मान गई, मैंने इसको प्यार व्यार करके मना लिया, वरना ये बहुत जिद करे जा रही थी कि क्रीम मंगाओ मम्मी, हमें केक सजाना है, बिल्कुल बाजार जैसा बनाना है। और यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा घी बच ही गया है ब्रेड तलने के बाद। अब यहाँ पर हम एक गिलास लेंगे दूध।
तो यहाँ पर ना ज़रूरत नहीं है कि आपको गर्म दूध ही लेना है, बिल्कुल ठंडा भी आप ले सकते हैं क्योंकि दूध को तो हमें गर्म करना ही करना है। तो दूध को डालेंगे हम एक पैन में या कढ़ाई, कुछ भी आप ले सकते हैं। पूरा एक गिलास मैंने दूध लिया है। अब यहाँ पर एक बाउल में हम लेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर और एक चम्मच लेंगे कॉर्नफ्लोर। इससे काफ़ी अच्छा गाढ़ापन आता है और जो दूध है ना वो जल्दी से गाढ़ा हो जाता है। अब इसमें ना इसी दूध को दो तीन चम्मच के करीब हम निकाल लेंगे और इसका एक पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से हमने इसका एक पेस्ट, स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। मिल्क पाउडर से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैंने इसमें मिल्क पाउडर ऐड करा है।
अब दूध में हम डालेंगे चीनी। तो यहाँ पर लगभग मैं तीन से चार चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मिल्क पाउडर भी मीठा होता है, तो उस हिसाब से आप एडजस्ट कर लीजिएगा, जितनी आपको चीनी चाहिए है उस हिसाब से डाल लीजिएगा। ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। चीनी को अच्छे से हम घुलने देते हैं दूध में और इसके बाद ये जो मिल्क पाउडर कॉर्नफ्लोर वाला पेस्ट था ना, इसको हम डाल देंगे और बिल्कुल धीमी आंच पर अच्छे से हम दूध में मिक्स करते हुए दूध को पकने देंगे। धीमी आंच पर इसलिए क्योंकि इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड है ना, तो उसको हमें पकाना बहुत अच्छे से ज़रूरी है, वरना वो कच्चा कच्चा सा फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पर लगभग ना रिड्यूस होने में और दूध को गाढ़ा होने में कम से कम आराम से पाँच से सात मिनट का समय लग जाएगा। तो जब तक दूध पक रहा है साइड में हम अपनी एक और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक तड़का पैन और आज मुझे लग रहा है कि मेरे सेटअप में चीनी बिल्कुल ख़त्म होने वाली है। खैर चलिए मेरा काम आज चल जाएगा, वरना मुझे अभी नीचे जाना पड़ता लेने। और यहाँ पर मैंने लगभग एक चौथाई कप के करीब चीनी ले ली है और इतनी ही क्वांटिटी में इसमें हम डालेंगे पानी और साथ में कलर और फ्लेवर के लिए डाल देंगे केसर। ठीक है, तो करीब हमने 10 से 12 धागे केसर के डाल दिए हैं। आप यहाँ पर चाहे तो केसर ना हो तो आप इलायची पाउडर डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए, या केवड़ा एसेंस या रोज़ एसेंस, जो भी हो आप यहाँ पर फ्लेवर दे सकते हैं। मैं सिंपल सा फ्लेवर दे रही हूँ केसर का, क्योंकि केवड़ा का एसेंस का ना जो फ्लेवर है मेरे बच्चों को पसंद नहीं है इसलिए।
तो अब बस क्या करेंगे, इसको ना हम चाशनी बनने के लिए रख देंगे। तो चाशनी हमें कैसी बनानी है, कोई तार वार की नहीं बनानी है, सिर्फ हमें इसको इतना गाढ़ा करना है कि ये चिपचिपी टाइप की हो जाए, मतलब छू के देखें ना तो थोड़ा सा गाढ़ापन सा आ जाए, बस इतना हमें इसको पकाना है। और साइड साइड में हम यहाँ पर दूध को भी चलाते जाएंगे ताकि ये जले ना। और यहाँ पर देख सकते हैं चाशनी हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। छू करके चेक किया तो ये गाढ़ी सी चिपचिपी सी लग रही थी, बिल्कुल पानी जैसी नहीं होनी चाहिए, थोड़ा सा गाढ़ापन आ जाना चाहिए। तो चलिए इसको हम साइड में रखते हैं, गैस को बंद कर देते हैं। और यहाँ पर मैं आपको फिर से याद करा दूँ कि अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बहुत बहुत पसंद आएगा ये मीठा। आप कभी भी इसको बना सकते हैं और झटपट बन जाता है। मेहमानों को भी आना हो ना तब भी बनाई कर उन्हें खिलाइएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं दूध काफ़ी रिड्यूस हो चुका है और गाढ़ा हो गया है। तो गैस को बंद कर देते हैं क्योंकि अभी ये ठंडा होगा ना तो ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो अब इसको हम कॉन्टिन्यूसली चलाते हुए ठंडा कर लेंगे, क्योंकि छोड़ देंगे तो इसमें थक्के जैसे जम जाएंगे और स्मूथ टेक्सचर नहीं आएगा। और हमें चाहिए बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर, एकदम स्मूथ। ये देखिए कितना परफेक्ट एकदम स्मूथ टेक्सचर आ चुका है ठंडा होने के बाद। बस अब हमारी सारी तैयारी हो चुकी है। चलिए फटाफट से बनाते हैं अपना मीठा। तो ये मैंने वही बर्तन है जिसमें पहले से पूरा नाप के रखा था कि ब्रेड कितनी लगनी है। तो इसमें पहले हम ब्रेड की एक लेयर लगाएंगे, उसके बाद ये जो हमने चाशनी बनाई थी ना इसको हम डालेंगे। तो इसको ना हमें गर्म ही डालना है, मतलब एकदम ठंडा होने के बाद नहीं डालना है, वरना क्या होगा कि ये जो हमने ब्रेड को फ्राई करके रखा है ना ये क्रिस्पी ही बनी रहेगी और इसमें हमें ब्रेड को सॉफ्ट करना है। तो गरम-गरम चाशनी डालेंगे तो वो अंदर तक एब्जॉर्ब भी हो जाएगी, ये ब्रेड एकदम जूसी हो जाएगी और एकदम सॉफ्ट भी हो जाएगी। तो बस हमने एक लेयर में बढ़िया सी चाशनी को डाला, फिर हमने दूसरी लेयर लगानी है और उसके बाद फिर चाशनी को डालना है। और ऊपर से ये जो हमने रबड़ी बनाई थी ना अपनी झटपट वाली, इसको हम डालेंगे और अच्छे से फैलाएंगे। ऊपर ऊपर हमें फैलाना है बढ़िया से, तो एक स्पून की हेल्प से या जैसे भी बन जाए उसको हम अच्छे से इवनली फैला लेते हैं। तो अब मैं आपको इस रेसिपी का नाम भी बता देती हूँ। इस रेसिपी का नाम है shahi bread tudka, जिसको हमने बिल्कुल रबड़ी डाल करके रबड़ी के साथ बहुत अच्छे तरीके से बनाया है और इसको बहुत ही अच्छी लुक में हम गार्निश कर रहे हैं। मतलब कोई स्पेशल ओकेज़न हो ना तो इस तरीके से आप बढ़िया गार्निश करके इसको सजा बजा के जब सर्व करेंगे या किसी के सामने ले जाएंगे तो एक बहुत ही अच्छा लुक आता है। और खाने में तो shahi bread tudka कितना अच्छा लगता है, अगर आपने खाया हो तो आप जानते ही होंगे। तो इसको मैंने सजा बजा दिया है पिस्ता और, अ, कुछ गुलाब की सूखी पत्तियों के साथ। तो देखने में बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे हमने इसके ऊपर ना क्रीम को सेट किया हो, जो केक वाली क्रीम होती है ना, बिल्कुल लग रहा है ना। तो थोड़ा सा मैंने इसमें चांदी का वर्क भी लगा दिया है और अब मैं इसको फ्रिज में रखने जा रही हूँ, क्योंकि अभी मेरे आठ मिलियन सब्सक्राइबर नहीं हुए हैं तो मैं सेलिब्रेशन तो अभी नहीं कर सकती। तो मैंने कहा चलो जब तक केक बना लिया जाए।
तो केक की मैं फुल रेसिपी आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं कर चुकी हूँ और पता मुझे शाम हो गई थी शूट करने के बाद, बहुत सारे और भी मैंने काम निपटाए तो मैं आलस कर रही, तो मैंने इन शॉर्टली कुछ क्लिप्स ले ली थी बनाते हुए, बट पूरी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर नहीं करी है क्योंकि ऑलरेडी मेरी चैनल पर है, आप चाहे तो देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने केक का बैटर बना के रख दिया था और उसके बाद मुझे इंतज़ार करना पड़ा तन्वी की मैम का जाने का, क्योंकि वो उसने बोला था कि जब मैम चली जाएंगी उसके बाद ही आप केक बनाओगी क्योंकि मुझे बनवाना है साथ में। तो बस ये आ गई थी सारे बर्तन वर्तन लेके, तो इसके लिए ना एक छोटी सी कटोरी थी, बोली मम्मी कटोरी में मेरे लिए छोटा सा बना दो, मेरे पास मोल्ड था नहीं छोटा सा। तो बस इसने भी मेरी हेल्प करी। यार हेल्प किया, बच्चे तो और परेशानी बढ़ा देते हैं, लेकिन अब मजबूरी में ऐसा कहना पड़ता है कि हेल्प करी। और उसके बाद मैंने केक रख दिया अवन में। पहले मैं सोच रही थी कढ़ाई में बनाऊं, बट मैंने कहा चलो अवन कब काम आएगा, आज इसको यूज़ कर लेती हूँ। तो ओटीजी में मैंने इसको रखा और बस बेक होने दिया। और लो जी भाई, बच्चों की डिमांड पर मैंने केक भी बना दिया क्योंकि उनको लगता है कि सेलिब्रेशन में अगर केक ना हो तो मज़ा नहीं आता। और ये लीजिए भाई, तन्वी का केक भी बन गया। इसका जो केक था ना, इसने डॉल को अंदर फिट कर दिया, जबकि हो नहीं रही थी, डॉल काफ़ी बड़ी थी, लेकिन बच्चों की खुशी के लिए हम सब कुछ करने को तैयार हैं कि चलो भाई जैसा करना है। उसने देखो कितना प्यारा सा सजाया है डॉल को रखने के बाद। जितने मेरे पास स्प्रिंकल्स थे उसने सारे इसमें लगा दिए हैं और बड़े मन से खुशी से ये काम कर रही है। तो चलो भाई अब हो जाए हमारा सेलिब्रेशन फैमिली वाला। तो चलते हैं हम और तन्वी, इनके पापा भी आ गए हैं। शाम के लगभग बज चुके हैं छः और यहाँ पर मैं आपको स्क्रीनशॉट में दिखा रही हूँ कि मेरे आठ मिलियन सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो गए हैं। और जैसे ही आठ मिलियन सब्सक्राइबर पूरे हुए, मैंने जल्दी से अपना सब कुछ केक वेक उठाया और जो मीठा बनाया था वो उठाया और बस अब किया अपनी फैमिली के साथ सेलिब्रेशन। इन छोटी-छोटी खुशियों को एंजॉय करने का अपना एक अलग ही मज़ा होता है। कुछ भी हो बहाना होना चाहिए, तो भाई हम तो पूरा बहाना ढूंढते हैं और ये तो बहाना नहीं, बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। तो मैंने अपना केक काटा और तन्वी ने अपना बनाया हुआ डॉल केक कटिंग किया और वो बड़े मज़े से खा रही है। और अब मुझसे बोल रही है मम्मी जल्दी से ये मीठा खिलाओ, क्योंकि उसे पता है ये बहुत अच्छा लगता है, ब्रेड की चीज़ें उसको बहुत पसंद है। तो बस उसने ये मीठा खाया। इस तरह से हमने अपना सेलिब्रेशन किया। और उसके बाद में मम्मी पापा नीचे थे, उनको एक जगह प्रोग्राम में जाना था, तो मैंने कहा जल्दी से दौड़ के उनको भी खिलाया हूँ। तो बस उनको भी थोड़ा सा टेस्ट करवाया, क्योंकि मीठा खाना तो बिल्कुल बनता है ना इतने बड़े सेलिब्रेशन में। तो I hope आपको आज की ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी और ये वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।